हेलो मैं योगेंदर बाहदुर सिंग अपने यूट्यूब चैनल गनितपुर पर आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे चैनल का नाम गनितपुर है लिख दिया हमने और मेरे मिसन का नाम है तेरा तुझको अरपन यानि कि जो कुछ भी हुनर जो भी स्किल जो भी ज्यान जो कुछ भी मेरे पास अध्यान अध्यापन से संबंदित है वो मैं स्टूडेंट्स के हवाले कर रहा हूँ तेरा तुझको अरपन मने है प्रभू जो तुमने मुझे दिया है मैं तुम्हें समर्पित कर रहा हूँ अब प्रभू को मैं क्या समर्पित करूँगा तो प्रभू के ही अंस हैं स्टूडेंट्स मैं उन्हें समर्पित कर रहा हूँ बड़ा ही सहज भाव से मैं हायरे जू के सन की मैथमेटिक्स पे वीडियो बना करके अपलोड करता हूँ इजी टीचिंग के माध्यम से कोई लटका जटका नहीं कोई बॉड़ी लेंग्वेज में कोई ड्मेटिक स्टाइल नहीं सब कुछ बहुत इजी बहुत ही सहज तरीके से आपके सामने प्रस्तोत है मेरा नाम योगन बादुर सिंग फिर से दुरा दू मेरे चैनल का नाम गनितपूर है मेरे मिसन का नाम तेरा तुझको अरपन है और मेरा नाम योगन बादुर सिंग है मैं सुल्तानपूर से हूँ आज मैं एक नई प्लेलिस्ट शुरू करने जा रहा हूँ सिस्टम आफ लीनियर एक्वेशन्स ये मैंटिसेज का हिस्टा है एक चेप्टर है इसमें दो सिस्टम्स हम लोग देखेंगे एक हमोजिनस सिस्टम आफ लीनियर एक्वेशन्स और एक नान हमोजिनस सिस्टम आफ लीनियर एक्वेशन्स तो आए शुरू करें शुरू करने से पहले एक अपील आप से हम कर लें कि आप इस चैनल से अन्यों को भी जोड़िए जिनका कोई सरुकार इन चीजों से हो इन विश्यों से हो ऐसे लोग आपके रिस्तेदारी में आपके परचित में कहीं भी हो उन्हें आप इस चैनल से जुड़िए आपको एक सहज Classroom Teaching का Experience होगा आपको यह लगना चाहिए कि आपको बहुत ही सहज बहुत सरल तरीके से पढ़ाया जा रहा है और आपके बात समझ में आ रही है और समझ में आना भी चाहिए क्योंकि मेरा उदेश यही है यह आपको हम गनित सिखाएं मेकनिजम से जाएं सब्जेक्ट सिखाएं इसारेसा क्लियर जितनी भी किताबे मार्केट में उपलब दें उन सभी में जितने भी प्राबलम से हैं वो सब हल करा दें नहीं ऐसा अपना कोई इरादा नहीं है अपना इरादा है आपको सब्जेक्ट सिखाना और उतने एक्जमपिल्स करा देना जितने से कि आप ट्रेंड हो जाएं कहीं कहीं जरुत पड़ी है किसी किसी प्लेलिस्ट में हमने 32, 32, 34, 34 एक्जमपिल्स दियें कहीं जरुत पड़ी है तो 10-12ी Państwo में ही बात खतम कर दियें यह जरुत पहन कि कितना है कि मालुम में बात किसी पूरी है और हम को पता है कि हम कौन-कौन से एक्जमपिल खुआज कितने एक्जमपिल्स आपको बता दे हैं आपकी training पूरी हो जाए उसके बाद भी अदी training पूरी नहीं होती है तो बच्चों ये कमी हमारी side से नहीं होगा समझे कि ये कमी आपकी side से है आपका background बहुत कम जो रहे हलागी हम पढ़ाते समय background भी खंगाल लेते हैं एक बार लेकिन आपको भी थोड़ा ध्यान देना होगा आईए हम इस playlist की शुदवात करें इस playlist का ये पहला वीडियो है इसमें आपको हम basics बता रहे हैं basics 1 हमने लिखा है इसका मतलब basics पर अगला वीडियो भी दहेगा ताइप साफ सिस्टमस ताइप साफ सिस्टमस ओ लिनियर एक वाले एक वाले ताइप सिस्टमस ओ लिनियर एक्वसंड दो याथीन वेरीबिल मेसी बոल्दो चाह जितने वेरीबिल बोल्दो तो there are two types, there are two types of systems of linear equations, कौन कौन से, A, non-homogeneous system, चलो पहले homogeneous लिखे लो, non पहले लिख बोलना अच्छा नहीं लिख रहा है, पहले homogeneous word आए तब तो non-homogeneous कहा है, homogeneous system of linear equations, of linear equations, of linear equations यह लिखना हम बंद कर देंगे, क्योंकि हम पढ़ी रहे linear equations के system के बारे में, homogeneous system of linear equations और दूसरा non-homogeneous system, non-homogeneous system of linear equations, non-homogeneous system से आप खुबी परचित हैं, तीन variable में आप, gos method of elimination के माद्यम से, उनको solve भी कियें, छोटी कक्षा में ही किये होंगे, high school में ही किये होंगे, high school में ही किये होंगे, दो variable वाला तो किये होंगे, तीन वाला तो inter में हो सकता है पहला पढ़ा हो, नहीं तो BSC में ज़रूर पहला पढ़ा होगा, three-dimensional geometry plane में, आपने silvester method of elimination भी पढ़ा होगा, kair, determinant method inter में आपने पढ़ा होगा, kreman skanium आपने पढ़ा होगा, अगर आपको लगता है कि सर जो जो बोलना है, हमने तो कुछ पढ़ा ही ने, तो बिल्कुल घबलाई हैं गमद, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा, so, पहले हमने आपको बताया, कि टाइप्स इतने होते हैं, अब एक-एक को ज़रा देखिए, mainly हम matrix form, हम जारना चाहेंगे, किसी भी system को matrix form में हम कैसे लिखेंगे, और फिर matrix की theory का इस्तेमाल करके, हम उसको solve कैसे करेंगे, homogenous system में लिख देता हूं पहले, या बेतर है मैं heading डाल दू, types of systems जैसे heading डाला है, वह से मैं heading डाल दे रहा हूं, matrix form, मत्रिक्स फर्म्स फस्तेम्स लिनेर एक्षिस्ट्स, हाँ, एक बात मैं और दुरा दू, कि इस चप्टर को पढ़ने के लिए rank, भली भात ही आपको आए, यह बहुत ही जरूरी है, इसलिए इस playlist को शुरू करने से पहले, rank आप खोब भली भात सीख लेजिए, rank की हमारी सारी playlist में जितने वीडियों हैं, I think कुल 14 वीडियों हैं, वो सब देख ड़िये, matrix forms of systems of linear equations, A, homogenous system, जटके में कहीं spelling में कोई mistake हो जाए, तो ठीक कर लिएगा, हाँ, कभी-कभी हम लोगों से यह छोटी-छोटी गलती हैं हो जाती, क्योंकि दिमाग, गनित पढ़ाते समय, दिमाग आगे-ागे दोड़ता है, कई step आगे दोड़ता रहता है, Homogenous system, A11x1 plus A12x2 plus so on plus A1nxn equal to 0, बहुत सारे हमें coefficients हैं हैं, coefficient लिखने में हम double index का इस्तेमाल करना है, A21x1 plus A22x2 plus so on plus A2nxn equal to 0, A1x1 plus A2nxn equal to 0, यह हो गया system, इसको एकथा नम्बर दाल दे रहा है, और यहां में हम लिख दे रहा हूं, यहां, यहां, this is homogeneous system of कितने equations हैं? M, this is homogenous system of M equations in N variables, कौन कौन से N variables, X1, X2, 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 X A1N, A21, A22, so on, A2N, so on, AM1, AM2, so on, AMN, order चाहें तो लटकाते हैं यहीं पे, M cross N, into column matrix, X1, X2, so on, XN, इसका order क्या है, N cross 1, is equal to, अब देखो, MN, N1 तो order आएगा, M1, 0, 0, so on, 0, यह होगा, M cross 1, यह ही इसका matrix representation है, इसको आप चाहें तो ऐसे लिखना, that is, capital A into capital X equal to null matrix, यह, तो system, आप equations को matrix form में लिखना, और फिर अब matrix की theory लगा करके, इसको solve करना, यही इस chapter में हमें पढ़ना है, तो फिलाल इसको हम बता दिये, अब आएगे non-homogeneous system का matrix form देखिए, हाँ, इसको हम मिटा के, क्या फाइदा, इससी को हम लिख दे रहे हैं, B, एक word इसमें बढ़ा लो, non, ऐसे, non-homogeneous system, और अब इस system में क्या है, कि इधर जो दाहिने तरफ 0, 0, 0 है, एक constant आ जाएगा, B1, B2, BN, इन सभी constant में कम से कम एक, कम से कम एक constant, non-0 होना चाहिए, अगर सभी 0 हो जाएगा, फिर वो homogenous system बन जाएगा, और इधर बाहिन तरफ, constant, free constant वाला term नहीं होना चाहिए, पता चला आप B1 को इधर कर दे, minus B1, इसब को इधर कर दो कर दिये, लीजिए, सर homogenous बन गया, दाहिने सभी 0, 0 हागया, तो माना नहीं जाएगा, बाहिन तरफ, जो भी term हो, सब variable वाले term हो, X1, X2, Xn वाले है, free constant, pure constant इधर नहीं है, यह सब दाहिने रहेगा, तो this is non-homogenous system, this is non-homogenous system of M equations in N variables, its matrix form is, यहाँ पर जीरो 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 की जगह, B1, B2, so on, Bn, यह आजाएगा, यह गलबड़ है, Bn नहीं होगा, यह पहला रो है, दूसरा रो है, यह Mth रो है, तो यहाँ पर M रहेगा, यह, यह, सबधानी थोड़ी बरतनी पड़ती है, जर आसा चूकेंगे तो गरबड़ी हो जाएगे, और इससे फिर यहाँ नल मैट्रिक्स ना लिख करके, इस कालम मैट्रिक्स को हम केपिटल भी लिख दे रहे हैं, यह, जब आप डिटर्मिनेंट एप्रोच पढ़ते हैं, इंटर में आप पढ़े हुए, ठीक है, ना, तो भाई डिटर्मिनेंट एप्रोच तो जितने वेरियेबिल्स हैं, उतने ही एक्वेसंस होने चाहिए, क्योंकि वेरियेबिल्स से क्या बन रहा है, कालम, हाँ, और एक्वेसंस से क्या बन रहा है, रोज, तो उतने ही एक्वेसंस होने चाहिए, जितने की वेरियेबिल्स हैं, तब ही डिटर्मिनेंट की बात करोग उसका range उसका जो दाइरा है लिमिटेड हुआ वो केवल तभी है जब number of unknown variables number of equations के बरावर हो तो अब उसी को और generalize कर दी हैं कि जब ऐसा ना हो तो क्या करेंगे तो हम matrix technique लगाएंगे वही आप पढ़ने जा रहा है तो मैंने आपको बता दिया types of systems फिर दोनो type के matrix forms और हम method of solution इन systems को और solve कैसे करेंगे तो आपरोचेश वन इस determinant approach वन इस matrix approach methods for solution methods for solution there are two methods for getting the solution number एक matrix approach matrix approach ठीक ना यह जनल अप्रोच है और भी determinant approach बताएंगे दोनों आपको दोनों सिखाएंगे determinant approach यह particular approach है particular case में होता है कि इस particular case में जब number of unknown variables number of equations के बराबर हो particular approach approach मने होता है रास्ता पहुच मार्ग रूट method वे टिपड़ हम लिक देराईंगे determinant approach determinant approach is possible only when number of unknown variables is equal to the number of equations ताकि number of rows, number of columns बराबर हो जाएंगे और हम determinant form कर सकेंगे ठीक कि यहां तक बात समझ में हाई सबको इसके बाद trivial sorry types of solutions अब हम बात करेंगे types of solutions की types of solutions there are two types of solutions a trivial solutions जिसमें सारे unknown variables कामान जीरो आ जाए viz लिखते हैं और इसको पढ़ते हैं namely या मत लिखे नेमली आपको जंजट महसूस होगा अर्थाथ करके लिखे अर्थिया दीजिए trivial solutions का अर्थ क्या हुआ सारे unknown variables का मान जीरो आ जाए x1 इकोल डू जीरो x2 इकोल डू जीरो and so on xn इकोल डू जीरो ऐसा हम लिख सकते हैं क्योंकि जो संदर हमारा चल ला है उसमें हमने variable सुरुवात में ही ले लिया था x1, x2, xN b non-trivial solution इसे zero solution भी कहते हैं zero solutions non-trivial solutions देखो trivial solutions में क्या है सभी unknown variables zero है तो इसमें क्या होगा not इसी को negate करना है सारे zero होंगे ना माने कम से कम एक non-zero जरूर होगा तो non-trivial solutions में मैं यहां लिख दे रहा है not all unknown variables are zero हाँ not पहले लगेगा बीच में not मत लगेगा not all the unknown variables are zero थोड़ा इंग्लिस पर द्यान दीजिएगा अगर हम not को छिपा लें तो पढ़िए क्या हुआ all the unknown variables are zero all the unknown variables are zero not नहीं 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 all the unknown variables are not zero मत लिखिएगा वो दूसरी बात हो जाएगी फिर तो सब non-zero हो जाएगा सारे unknown variables zero है ना ना ऐसी बात नहीं है इसका मतलब कम से कम एक जरूर non-zero होगा तो चाहो तो इसको अर्थिया दे रहा है that is at least one unknown variable अब unknown unknown क्या लिखना है not all the variables इसे लिखना that is at least one variable is non-zero सारे जीरो हो ना भाई ना कम से कम एक non-zero जरूर हो इससे non-zero solution भी कहते है non-zero solution भी कहते है types of solutions अब trivial solution तो trivial solution होता है non-trivial solution के भी दो प्रकार होते हैं अब मैं वो अपको पताने जा लूँ आपको दो यह अच्छे बात आप लोग या गोग ना यह대व जेए यह आप लोग हो लोग हो जैसे भी एक नोट्स बना लिजिए आपके नोट्स में दर्ज रहे बात तो अच्छे अच्छी बात धरी च्inder अच्छी बात हैुआथ नुदिए और ने ज़िए ने यह और चो एकदम सब कुछ जानकारी आपको मुकमल होने चाहिए Types of Non-Trivial Solutions Types of Non-Trivial Solutions A Unique Solutions Unique Solutions जितने Unknown Variables है उनकी सबकी वेलू एक एक वेलू एक एक वेलू सबकी आजाए सबकी एक एक वेलू आजाए और वो कैसी वेलू आजाए कि कम से कम एक Non-Zero उसमें जरूर है ध्यान रहा हम Non-Trivial Solutions की बात कर रहा है यही uniqueness है B infinite number of solutions infinite number of solutions ऐसा हलके से आप समझ लीजे एक equation में लिख दे रहा हूँ x plus y equal to 0 और मैं कह रहा हूँ कि इसके पास x equal to 0 y equal to 0 solution है x equal to 0 y equal to 0 x plus y equal to 0 के solutions हैं कि नहीं है है इसी के solution और भी होंगे minus 1 plus 1 x is equal to minus 1 y equal to 1 यह भी तो होगा x equal to minus 2 y equal to 2 x equal to minus 3 by 5 y 3 by 5 y equal to minus 3 by 5 समझ रहा है न इसारा अपिसले से आप समझ गया होंगे यानि यह system क्या है this is homogenous system this is homogenous system containing या consists of one equation in two variables मेरी बात ध्यान से सुनने होना this is homogenous system consisting of या which consists of one equation in two variables इसके पास मैं देको ध्यान सुनना homogenous system के पास trivial solutions होते ही होते है maximum होंगे के नहीं होंगे non trivial solutions non zero solutions हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते हैं इस particular equation में हैं और वो भी एक नहीं हैं अनेक हैं असंके हैं infinite number of solutions हैं तो इस system के पास infinite number of solutions हैं ऐसा मगल है infinite number of solutions निकाले के लिए क्या करते हैं, किसी एक को हम कोई arbitrary real number माल लिए, अगर y बराबर h माल लिए, जहां पर h arbitrary real number है, तो x बराबर क्या होगा, minus h, तो x equal to minus h, y equal to h, ये solution का set मिल गया, ये single solution नहीं, इसमें h के कितने मान होंगे, असंख, तो ये असंख solutions है, infinite number of solutions है, Unique solution माने बस एक ही solution, x का एक माना जाए, y का एक माना जाए, बस, तो solutions का type होता है, trivial solution, non-trivial solution, non-trivial solution का type होता है, unique solution, infinite number of solutions, ये सब दिमाग में आपको बढ़ा के रखना होगा, इसके बाद आज इस वीडियो में एक छोटी सी चीज में आपको और बता दूँ, और फिर आज का काम मैं समझता हूँ है, समझ किये जाए, vectors in, in the form of matrices, हाँ, थोड़ी सी एक नई terminology है, आपके सामने आने जा रही है, तो, heading में क्ये से डालू, इसको मैं heading डाल दे रहा हूँ, vectors, end matrices, ये बातचीत हो गए, row matrix is also termed as a row vector, बस ये ही vector word आया है, and column matrix, column matrix is also termed as column vector, तो ये अपनाई terminology है, इसको दिमाग में रखियेगा, row matrix में सिर्फ एक row होती है न, a equal to matrix aij, एक row होना है, तो one cross column आप end कर लो, और इसको आप लिखोगे, तो कैसे लिखोगे, i vary नहीं करेगा, i की जगह क्या हो गया, one, यहाँ आप अंदर ही इसे change कर लो, अंदर ही आप लिखोगे, a one, n, sorry, j, और यहाँ लिखोगे, one cross n, यानि की elements सुझाएंगे, a one, one, a one, two, so on, a one, n, समझे रहें, यही है, यही है, यही है, यह क्या है, row matrix, इसी को हम क्या बोलेंगे अब, row vector, इसी प्रकार से a equal to, अब column एक रखना है तो इसको लिखे a i1, और यहाँ आप लिख दीजिए चाहे, तो n लिखे हो, चाहे, m लिख दो, m cross 1, यहनि पंक्तियों की संख्या m, column की संख्या 1, तो इसको लिखे, a one, one, a two, one, i को vary कराना है, i की जगा one, i की जगा two, i की जगा फिर last में m, so on, a m1, यह रहा, m cross one, और यह क्या है, one cross n, यही है row vector, और यह है column vector, row matrix, column matrix, clear, कोई बहुत बिसेश बात थोड़ी है, terms बदलना है, बस, row vector हम बोलेंगे row matrix की जगा, column vector हम बोलेंगे, column matrix की जगा, और अब एक linear combination, बता रहे हैं आपको, linear combination क्या चीज़ है, linear combination of vectors, अब vector के मतलब यह इक चलाएगे बस, चाहे हो column vector हो, चाहे row vector, linear combination of vectors, तो हम एक बार row में एक बार column में दोनों में लिख दे रहे हैं, number एक, a 1 capital X 1 plus a 2 capital X 2 plus so on plus a n capital X n is a linear combination, is a linear combination of the vectors X 1 comma, X 2 comma, so on comma X n, अब यह सारे vectors एक अही nature के होंगे, या तो सब के सब row vectors होंगे, या तो सब के सब column vectors होंगे, full stop, here, a 1 comma a 2 comma so on comma a n, all are scalars, scalars मने numbers, real or complex, अब हम दो result लिख रहे हैं, how a rho vector capital X is said to be a linear combination a linear combination of row vectors capital X 1 comma capital X 2 comma so on capital X n if there exist scalars a 1 comma a 2 comma so on comma a n such that capital X is equal to a 1 capital X 1 plus a 2 capital X 2 plus so on plus a n capital X here agar sir bhi likao two-way bat clear na X high X 1 X 2 X n ka LC LC money linear combination a do-do-do-bar-3-3-bar-pardhiyye feel utha yye apne and dar koji bhoat cutting bata nahi isse me pardha raha isse prekaar se number two a column vector a sublick ka aapko sablickhanah sikha raha hai aur yye sikha raha ki jese abur yye sab row vectors hain to inka linear combination column vector kaise ho jayega row vector jayega a column vector capital X is said to be a linear combination of a linear combination of column vectors capital X 1 comma capital X 2 comma so on comma capital X n if there exist scalars a 1 comma a 2 comma so on comma a n such that abhi scalar a 1 a 2 a n if jaroorhi nahi b1 b2 bn cn c2 kuch bhi likh duhi scalar exist karna chahiye such that x is equal to a 1 capital X 1 plus a 2 capital X 2 plus so on plus a n capital X n ये रहा है आज की इस वीडियो में पसित नहीं बात्ची तभी हम जारी रखेंगे अगले वीडियो में भी बेसिक्स बात ठीक करेंगे thank you very much video ko like जरूर करिए चैनल को subscribe जरूर करिए यदे आपने कभी हमारा channeol subscribe नहीं किया है और हमारे वीडियो आप पहले देख भी को के तो channel को subscribe जरूर कर दीजे और bell icon प्रेस कर दीजे क्योंकि आज ये नई playlist की शुरूआत है इस playlist में जितने भी वीडियोज हम बनाएं उसकी सूचना आपको डारेक्ट मिल सके इसलिए बेल आइकन प्रस कर देजिए थैंक्यू वरी मच्छ